हरे कृष्णा। नशा एक ऐसी चीज होती है जिसकी एक बार यदि लत लग जाए तो छुड़ाना बहुत मुश्किल होता है। अगर किसी भी चीज़ की हमें आदत हो जाती है तो उस चीज़ को हमारी ज़िंदगी से हटा देना, भुला देना या उससे छुटकारा पाना बड़ा कठिन होता है। इसलिए हमें जब भी लगे कि कोई एक चीज़ हमारी धीरे धीरे आदत बनती जा रही है, हमारी ज़िंदगी में अपनी एक जगह बना रही है, हमारे डेली रूटीन में शामिल होती जा रही है, हमें उसी वक्त दो पल के लिए ही सही लेकिन ठहर जाना चाहिए और सोचना चाहिए कि ये आदत जो हमारे जीवन में घर कर रही है, क्या हमारे लिए ये सच में सही है। आज No Tobacco Day है, यानी गुटखा, सिगरेट, इन सब का कंजम्पशन नहीं होना चाहिए। ये नशे की चीज़ न केवल हमारे शरीर पर बुरा असर करती है बल्कि हमारे सोच विचार करने की शक्ति को भी शून्य कर देती है। इन सब का सेवन शरीर के विभिन्न अंगों में कैंसर जैसी बीमारी को बढ़ावा देता है। कई लोग नशा इसलिए भी करते हैं ताकि उनके सोचने समझने की क्षमता समाप्त हो जाए और वो अपने जीवन के दुखों को भूलकर कुछ देर के लिए ही सही लेकिन शांति से रह पाए। लेकिन उसके बाद फिर से उन्हें उन्हीं समस्याओं से वापस से जूझना पड़ता है। यानी समस्या नशा कर लेने से समाप्त नहीं होती। समस्याओं को अगर खत्म करना है तो कर्म करना पड़ेगा। प्रयत्नशील यानी डिटरमाइंड होकर फुल कॉन्फिडेंस के साथ जीवन में आगे बढ़ना होगा। तो अगर आपको नशे का इतना ही शौक है तो इतने सस्ते और प्राणघातक नशे की चीजों में लिप्त ना होकर हरिनाम का नशा कीजिए, भगवान का निरंतर चिंतन कीजिए। आपकी बुद्धि भी तेज होगी और आपका मन भी शांत रहेगा। जीवन में आगे भी बढ़ पाएंगे और बुरे आदतों से आपका कोई नाता नहीं रहेगा। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.